अजी जाने की जिदना करो यूही पहलों में बेटे रहू यूही पहलों में बेटे रहू अजी जाने की जिदना करो स्वर्गी पंडित बिर्जु जी महराज के पाठशाला की सबसे मिधावी छात्रा वा कथक करता महराज खांदान के अंश्वा उनके भाग जुड़ चुके हैं जी हमारे साथ आज नीलिमा आजीम जी वा पंडित राम मोहन जी महराज जुड़ चुके हैं आप बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ तो आप अपना संस्थान डालने जा रही हैं महराज जी की लगिसी को आगे बढ़ाने के लिए तो इस संस्थान को आपने इसका जो अपने जगह चुनी इसको मुंबई को आपने चुना तो महराज जी बैसिकली लखनओ से रहे हैं तो आपने यह नहीं सोचा कि लखनओ से इसकी शुरुवात करते हैं जी तो ऐसा है कि महराज जी पिछले जहां तक मुझे मैंने देखा है पिछले 35 साल से उन्होंने यहां जो कथक का फैलाओ किया अर जो बारहिकया और प्वसूर्तियां उन्हाने यहां के सारे ही शाईलों में और इवन परफॉर्म पे टीचर्स में गुरुवों में जो उन्हाने डैvलब किया मेरे आखों के सामने मैंने देखा है मैं खुद उनके साथ 18 साल से जोड़ी में वरक्शॉप को लेके मैं तो खेर उनकी शागित हूँ और मैंने बहुत छोटी उमर से उनसे सीखा था लेकिन यहां मैंने जो बंबे में उनका कॉंट्रिब्यूशन देखा है वो उसको एक्सप्रेस करने के लिए मेरे पास शब्द नहीं है कि एक जीनियस ही कर सकते थे जो उनने इतना डेवलप किया कथक को और शुरू में मुझे याद है पहले दो-तीन साल जब मैंने देखा थ सिर्फों है कि से फुष है कि था शृूर्वर होति सब हर तरह के घिर्वों के शागेड रावन के शागेड कोई घराने कर रही नहीं था कि बनारस हो Да यह आ फुरा यह लगुत थीन नयोंत absolutely मियना साहई शागे as mostra heels इन इतने इतने बत बच्चे मेरे आँकों के सामने तो मैं जो मालम है कि Bombay एक ऐसा शह है, महाराजी इस तरह से देश विदेश हर जगा वरक्शाप्स करते रहे, पिछले मेरे खाल में 30 साल में महाराजी ने हर कोने में जाके, अलग-अलग सीखे वे बच्चों को, अलग-अलग अमगों के बच्चों को, अलग-अलग, बस मैं तो ये भी बोलूँगी, मैं माफी चाहूंगी, distorted कथकों भी उन्होंने इतना खुबसूरत एक जिसे कहते हैं, अंग दिया, और आज महाराजी की लोग गिंदी की इतिहाईया नाचना हैं, महाराजी की अंताज में पूरा शुरू में अराधना करना, उसी तरह से थाट में अराम से खड़े होंके कराना, तो हमारी क्या है खाहिश, आपका जो सवाल है, उसका मैं अब जवाब दूँगी, कि मेरी ये खाहिश थी, कि बॉम्बे में, हमने जहां पे सीखा है, लखलों घराने में कथके, उसका ऐसा कोई टॉच पेरर अब रहा नहीं, महाराजी को हम कि इननने लूस कर डिया, 18 साल, 16 की राद, 17 की सुभा, महाराजजी बारा विजा कतर होला, उसके बाद मुंझे चुट कि आतीज हुआ मैं कुछ किया नहीं, कृटक के लिए, महाराजी चूल ऑदांस के लिए, महाराजी के विज़्न, के लिए, महाराजी के लिए, पर 2014-15 में में और रामुजी वाओबे नाचे होनी के लिए तब उसके बाद उना इसरार किया कि तुम दोनों करो, तुम दोनों करो, बॉन्बे में करो, तो मैंने किया नहीं आचली क्योंकि मेरे अपने कुछ बसुर्फयात थी और जिंदगी को आपकु मालम है, जिंदगी रहती है, लेकिन उनके खतम होने के बाद मुझे बहुत पैसुस हुआ, कि महराजी ने कहा था, तो इसलिए मैंने रामुजी से इसका जिकर किया, और वो बहुत खुश हुए, और हमारी बहुत चेष्टा है, एक बहुत हमारी खाहिश भी इसमें, हमारे काप भी जुड़े है, कि हम इसको लेके आगे बढ़ें, हम महराजी की दीकसी को क्या, रामों जी कर सकते हैं, मैं तो इसे पित्ता कहूंगी, कि उनके सिखाई भी तालीम, कि जो उनके एक पद्ध पढ़े हैं इस चेहर में, उसके पीछे में हमके चन्नों के, बोल गिरा की चन्नों तो महराजी ने बड़े ही सुर्णिम बीज अपने बोहे थे, आपने अपनी संस्थान का नाम भी रूट्स अकेडमी रखा है, तो जड़ों को आप बढ़ाते जा रहे हैं, जड़ तो यह हैं, अब उसको हम मजबूदी से पढ़े हैं, वही महने बड़े सुर्णिम बीज जड़े हैं, जड़े हैं, तो आइए प्रश्ण उत्वर का सिंसला शुरू करते हैं, मेरा पहला प्रश्ण महराजी आप से, कथक का अर्थ क्या है और ये कला कहा से जन्मा, देखें, कथक जो है, हम लोग कहते हैं, लखनो घरानो, एक्टर मैं ये, लखनो घराने में कथक आया, था नहीं, हम लोग एक गाओं है छोटा, जो बनारस और इलाहबाद के बीच में कहला है था हडिया तैसी, जहां वो मंदिर आज भी है, जहां से इस कथक के उत्पत्ती हुई, हमारे जो परबाबा थे इश्वरी परशाद जी, वो वहीं रहते थे, हमारे जितने पू अधर की उत्पत्ती हुई, पर जब नवाब वजदली शाह लखनु आए, जब उनको पता लगा कि ऐसा ऐसा निर्थ वहां होता है, जो क्रिश्ट के उपर अधारित है, और क्रिश्ट की ही राज़िला, क्रिश्ट के ही भज़ा रोगते हैं, तो अच्चमें जो नवाब व वज़दली शाह थे, वो थे तो मुसल्मान, और क्रिश्ट के भगत थे, उनकी तीन सो बीवियां थे, तो कोई सखी, कोई राधा सब को बना के वो रासलिला करते थे, तो हमारे जो पूरवस थे हैं, तारता महराज, इश्वरी वशाच जी ये जितने थे, उनको वहां से ल लखनों बुलाने के बाद ये निर्त जो है, मंदिरों के बाद दरवारों में शुरू हो गया, और दरवार में जब गया, तो नवाब, नवाब का मूट होता था, कि मही कुछ नई चीज देखें, तो बोले कि महाराज, कालका महाराज की बाद तर रहूं, हमारे जो बाद कि महाराज कुछ नई चीज दिखाएगी है, हम जो चाहरे वो दिखाएगी, तो ने का जी होगो, अचा दरवार में क्या होता था, खाली सर नहीं जाते थे, टोपी पहन के और आदाब करते हो जाते थे, उस जमाने में ऐसा हो, तो उन्होंने क्या किया, कि जमीन पे अभीर गुलाल बिचा दिया, भरक, और उस पे कार्पेट बिचा दिया, कार्पेट, अब उस पे हमारे बाबा लोग नाशना शुरू किया, उन्होंने, और जब डान्स करके कार्पेट हाता है, तो राधा क्रिशन की तस्विक बढ़ी है, तो उस जमाने में ऐसा निर्थ चाइले प्रवेशन की रचना की, और उनको साक्षा, प्रिशन के दर्शन हुए, उसके बाद उनका ध्यान दुआ, तब से हमारे पूरे परिवार में क्रिशन का वर्दा है, जो हम लोग उसको आज भी कमानन रगते हैं, और हम लोग उसी पीडे के हम सात्री पीडे है, तो ये तीरे दीरे आने की जञिन अने के बाद फिर ये मंच पे फर्वेशन की और ये निर्थ एक्ट पे लडकोओ का निर्थ रहा है, इसको लड़किया नहीं करते हैं, हमारे खांदान की लड़कियां नहीं करती थे, विससे की ती पर आजकना चेंज होंग गया है, इसमें आजकर लड़कियां भी लड़कों से कम नहीं हमारे अभी जो मैं वाक्शॉप में आए निल्मा जी करा रही है निल्मा जी ने बुलाया मुझे तो हम अपने बच्चों को देख रहे हैं जो बिगना रहे थे जी रो होके और मैं तीन दिन में उन्होंना आफद कर दी ओलो मु माफ कीज़े का यह दिल्ली में जो चीज मैं बॉम्बे में देख रहा है इसलिए मैं मॉम्बे आना चाहिए तो आपको नील्मा जी ने प्राप्त करा दिया असल में नील्मा जी का इसलिए मुझे हक है और मेरे को इनका हक मुझे है क्योंकि हम लोग बच्पन की दोस्त है चोटी उमर से और यह हम लोग साथ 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 सीखें हैं महाराची से साथ साथ बढ़े हुए और एकदम मतब एक लेवल पर आप आप हमारे इनका डुएट दिखेंगे ना एक उंगली बेलग नहीं जाए आपकी मुलाकात राम मोहन जी से कैसे हो एक बच्चा भाग जाता था मुझे देखके हम लोग दोनों शागिर्थे जो फांडेशन हमारा हुआ है वो श्रीमती रेभाविध्यार्ती एनी के पिताजी की सीनियर शागिर और बहुत अच्छी टीचर और जो बच्चों ने उन पिताजी की शागती है तो हम दस साल के थे उस वाग जब कथकेंदर में मेरा इडमिशन हुआ तुरियवधीदी के क्लास में जब हम बैच में जाके खड़े हो गए तो ये भी थे अब मुझे नहीं पता था कौन थे हम लोग सब साफ के छोटे थे तो से खड़े हो गए तो वो उनसे मैं मिला और वो जब मुझे देखे लो बहुत प्यार दिया तो मतब वो ही कहने लेके ये मेरा बेटा है मतब रामुझी हमारे घर में बहुत पले बढ़े है एक पलिवार से हम उनसे जुड़ गए वो अगर आज होते ता आज मैं पता नहीं कहा होता मतब इतना अगर जो महाराज जी के सथ आपकी कोई अद्व दिया दे रही है अरे एक से एक हैं पहली बार तो मुझे यादे कि है मैंने उनको जब पहली बार मंच पे देखा तो मुझे ऐसा लगा कि आसमान से एक एक परी उतर के नित्ते की परी अमारा जी ने बाद में बहुत सालों पात कहा के कत्थक परियोंग अनाच है तो मुझे ऐसा लगा पहली बार मैं उस्टिल में थी ने निताल में पढ़ रही थी वेस्टन कल्चिर था काफी हद तक हाला कि हमारे घर के तो उर्दू जो है जबान है तो ऐसी है कि हम लोग ने उस मत्तब हमारे पेरेंस और हमारे स सारी जितने भी बुज़र्ग और उर्दू की बहुत की है सेवा तो मैंने जब महाराची को पैली बार देखा तो बहुत बड़ा फेस्टिवल था पुराने में में जिसमें दिंकच कलाकार सारे उस्ताद जिलाय प्रांसाब, पंदत रावी शंकर, सेतारा जी मतलब ने हम तो बोली नहीं सकते हो, उनकी निर्थे के बारे में तो हम क्या सिकर करेंगे, क्रितिसम करेंगे, मेरे तो हार्ट बीट कर रहा था, मुझे यसा लग रहा था, जैसे हजारों बोडे इस वक जो भाग रहे हैं, और तब भी आज भी महराची के कान में मैं जाके, जब महार का सवाल है, महराची ने डांस के इंडम पलट लिया, जैसे पुराना नाच जो था, उसमें ग्रेस नहीं हुआ करता, और महराची ने उसमें जो रस डाला, जो ग्रेस लाए, जो अबसूरत अंग बनाया, सब कुछ ही है, आज सारी दुनिया वही करती है, सब उनकी करती है, वहना आज कर लोग क्या है, पंदरा पंदरा फिट उपर उचलते हैं, था मारते हैं, भईया, जब धरती मा कहली कि मुझ पे नाच तो तुम इतरा क्यों उचल रहे हो, आज करती है, एक बार बस एक बता देते हैं उनको, एक्जांपल, तो जब मैं पहरी बार इंटर्व्य के लिए गई हम लोग का इंडिशन मुआ कतक के अंदर में, तो महरा जी रेल लाइफ में बिल्कुल वैसे नहीं लगते थे, जैसे मंच पे, जब तुम्हें याद होगा, आपको याद होगा, कि वन याद होगा, कि महरा जी पे इतना एकदम ऐसा औरा, और रेल लाइफ में कि अग्दम ऐसे कुर्टा पजामा बर्गा जा साथ तो वो एक्जाम के कबरे से निकले, थोड़ा सा फ्रेशोने के लिए गए और इतनी तेर में हमारे पिताजी हमारे साथ बैचेते है, अन्वे रजीम साहफ, प्रेट राइटर, अफुले, दिखो, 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 महरा करने लगे, जब उनने सिखाना शुरू किया, अलका सा गर्दन से आग, तो मैं गए गॉड़ा, इस तेर पे आते जाते है, इतना, कि महराजी को जब मैंने पहली बार देखा था, तो मुझे नहीं लगा था, कि इस जमीन का कोई इंसान है, मुझे ऐसा लगा था, कि हाँ, यह देफिनेटली एक कॉस्मोस से निकली एक खुबसूरत, एक एक एनरजी है दान्स की, तो यह बस एक बतादाए कि आपके फादर आपको खुद महराजी के संस्थान तग लेके कहते है, तो अभी फादर ने बोला नहीं कि हमारे पक्ष में रहो, तुम भी पत्र कि अप्रुजद यह नहीं था का दो, लेक। एक खुद तो मैं लेखना। विजिए अच्छली नहीं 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 है। विजिए अच्छली नहीं नहीं है। मुझे याद है कि मैंने कहा भी था मंच पे। शाष्मिती जी ने बुलाया है था मुझे मंच पे। तो महाराज जी सामने बैठे वे थे। तो मैंने का आज मैं बताना चाहती हूँ कि मेरे इतने सालों की जो एक उनके लिए एक फीलिग है वो फादर की ही थी। अब ये बताएंगे इतनी तेर से मैं बोल रहींगे आप ये बताएंगे ने नी हो तो तो तुमको बताना पने रहे हूँ ये क्या मत हुए अचानक आप इतने भूले-मट के बोले क्या से होगा है आप सारे राज खोल दीज है मस हम लोग ऐक्शलिए माना जी आपिए जो इनके बड़े भाई की पत्मी हैं वो बेरे बाच में थी हम लोग तब स्कूल में थे बड़ा फ़णी लग रहा है यह कहते हैं कि हे और आप चोटे चोटे स्कूल से आते थे और हमारा एक batch था, इनलों का एक batch था, लड़कों का बहुत जबरदस batch था, उसमें ये जूनियर थे, उसमें आपके सारे seniors आजाते, लखन और शिवजी बगरा ये लोग साब, और कृषिन मोहन जी, और ये थोड़ा छोटे थे उमर में, लेकिन जबरदस थे, सबसे जादा आ आने लगे, और वहां से एक जोड़ी बन नहीं, और वो जोड़ी क्या बनी कि आज तक हम एक दूसरे को भूगाती रहे, वो बाद में ऐसा हुआ था, भूगाती रहे, वो ऐसा हुआ था कि महराजी जब कहीं बाहर जाते थे, आपको बैले जाता था, प्रगाम होता था, त तो यह फर्माईश होती थे लोगों कि जब तक राम, मोहन और निल्मा का डूट नहीं होगा, तब तक प्रगाम पूरा नहीं होगा, तो मतलब ये एक छवी बन गई थी, कि हम लोग का डूट हट जगे, मतलब उसके भीना प्रगाम नहीं होता, अनुतना में विदेश में, बुदेश में, बुदेश में, बुदेश में, बुदेश में हम लोग इतने सालों पाद, तो वहां से ICSR को ये ख़बर दी गई, कि इतना पॉपलर, 50 years में, कभी कथक का वो उस तरह का रिस, जो पीड़ग मिला, वो ऐसा हुआ कि बुदेश में, कि बुदेश में बुदे बुदेश में, कि कम से कम चलो, ये फिर से शिरुवा किया है, कर रही है, क्योंकि जब से ये एक्टिंग में आ गई है, इनकी काफी मूविस, सिर्ला सब निकला है, मैंने देखा, बहुत अच्छी, अब तो इस जोड़ी के जोड़गा कोई तोड़ने रहा, अब मिलके ही स रूस जब तक में यहां हूं, बतल Mu retired, si िुम्राइजी है मेहां सिर्फ महराजी के बाते है, दान्स की बाते है, हमारे बच्छो." ये ही सभचती रहती है. esis के बता दिये अभिनमा ची ने दो है, को भुष थी रहा है. मेरे पितारी, मेरे पिताजी ने उमर बाता था, पर मैं बहुत छोटा था और मेरे पिताजी की छोटी उमर में ही ध्यानत हो गया था, उसके बाद महराजी ने मेरा हाथ पकड़ा और मुझे उन्होंने समाला, उसके बाद से मतलब वही मेरे पितार और महास और वही था, उन् कुछ लोग कहते हैं कि यार तुम्हारे में ऐसा लगता है कि वाकई में महाराजी की जला कारे क्योंकि अंश आए गए अगर गुरू का अंश अगर शिष्च मना आए तो वो शिष्च बेकार है हाँ बिल्कुल मैं भी मानते हैं इस बात को तो जैने का मतलब यही है आज में चाहें है इन खोलता हूँ और अगर उनके दर्शन हो जाते नियुकम है दो जाती है बहुत-बदशाथी बात है और शैद में नहीं दिखा है इन लोग सभी देखा है ये PRAGAT हो जाते है में observe पर प्रगष भी है तो आज जो मैं दो रोटी खाता हूँ ना धर में या मैं मुझे असल मैं डांस सीखने का शॉप नहीं था I 설 », सिषय दोन, सब फुन किरिकेट किला करता。 महाराँ जी नहीं थे भर महाराँ जी महाराँ ज्सिन में था। सबस्तिङ करें जोखता ह। तो का विले निर घरी महाराँक भर मुहinku कई। मेरी मां और किषियन मौन थे, वहां Sumitra Charat burnout थी उन्होंने कमरा दे दिया था कि भाई शंभू माहराची की फैली वह लाहें तो आप यह सोचिए कि मैंने तो पानी को पानी मेटाल डाल के खाया है ऐसा गरीबी देखा था हमने कई सालों तक देखा महराची मदद करते थे तो एक बार क्या वा मैं महराची के पास गया और मैं कुछ बात की तो कुस्सा हो गए मेरे पर क्योंकि मुझे बात पिंच बहुत जल्दी होती है मतलब कुछ गोल दे ना तो मैं बहुत जल्दी वह हो जाता हूँ उन्होंने ये सोचा कि या अगर प्रिकिटी खिलता रहेगा या गुली रुना किलता रहेगा जो हमारे गर का क पर उन्होंने ये जो शड़ बोला वो मुझे यहां लुझे नहीं तो इन्होंने बोला उसके बास जो मैं घुमखुर उबान के जो मैंने रियाड अल्गी बीठाएं वर य जो हर शागिर्ट का सगरश होता है मैंने भी face किया कोई ऐसा extraordinary अलग से हटके नहीं किया रियास करना, stage पर कभी-कभी बड़ी मुश्किलात में नाचना, तब यह खराब है, high fever है, तो करना, show must go on, show cannot stop and अपनी गुरू की तरफ, total surrender, उसमें कही बार ऐसा होता है कि हमारी अपनी जो identity है यह हमारा जो अपनी सोच है उसको आपको पैठाना पड़ता है, you have to absorb, you have to sponge, you have to sponge, you have to be और महराजी से सीखना असान किसी के लिए भी नहीं था, because he was a continuous flow of creativity, of very complicated, complex rhythmic patterns and everything यह यह बंदा रहता था उनका, कई बार तो ऐसा होता था कि हम लोगा हाजमा खराब हो जाता था, उस जमाने में यह सब नहीं था आपके विडियो और यह सब ले लेना, यही computer था हमारा, जो उन्होंने कह दिया, जो त्याई बता दिया, जो टॉप्रा बता है भी आप खु खाते थे, by goodness, हर इंसान सीह नहीं सकता उनसे, उस तरह से जम के, तो मेरा कहने का मतलत है, यही एक संगर्ष था और अर, classical dance में, उस तरह से support, पैसा, glamour, या उस तरह की popularity, या उस तरह की वो नहीं है, तो, there is a lot of struggle with dance, it is not easy to be a classical exponent, you know, तो, बत यह के, devotion इतना था, और सबसे जादा बढ़कि मैं समझती हूँ, इश्क था, इबादत थी, तो, इसलिए कभी महसूस नहीं हुआ यतना की, बड़ा struggle करना पड़ा उनको, लेकिन तक्लीफे तो सारे कलाकार, जो है, वो face करते हैं, especially, unfortunately, हमारे देश में, आपके दोनों पुत्र हैं, बहुत ही खुब पहला कार है, शाहिट जी, शाहन जी, इनको भी कभी आपने कथ्थक की सिक्षा दी, उनको आता है, वो आते-जाते-कते हैं, तो ये प्रिंदा शोद उनका कौन राप रहे, महराजी रहे, रामोन जी महराजी रहे, मैं रही, क्योंकि मेरे साथ वो हमेशा रहे, और महराजी तो इंस्प्रेशन नहीं था, उनके लिए एक बहुत बड़ा जाहा थिया, और रामोन जी उनके फेवलिट, रामोन जी को मेल डांस में बहुत जादा पसंद करते हैं, उनका नाच, उनके नाच में जो पावर है, जो एक मास्कुलिनिटी है, उनका लिथ मुस्कली बढ़न जी के नाच में हैं, वो सब मेरे पिटे को बहुत पसंद है, वो सब मेरे बिटे को बहुत पसंद है, बग locked मैं हर ची बहुत बहुत पसंद करते हैं, और मैं तो उनकी इंस्परेशन पूही हार जिखा जाएं तो आज के समय में बहुत ही ज्यादा शराहन कर रहे हैं कि कही न कहीं आपने देखा था कुछ में रह थे हैं उन्हें कहीं कबूब कालगार थे ओन्हों अुडश भी ही तुकि वह अपनी अपनी जो भी उनकी अनग завис現ी उसके अम्हREE उसके प्रयासों में देले अばいथर से बहतर कर्ने में तो उन्हों तो उनको निखार के लाना उभार के आगे लाना इस प्रकार और कत्थक देखा जए तो कहीं न कहीं हमारे देश में लोग भूलते जारते जो यूत आ रहा है जो जितने भी यंग जनरेशन आ रही है इसको तो शायद पता भी नो कत्थक क्या चीज है इसको दुबारा से इस जो जिस तरगार का कारे करें है अभी देखिये मुझे बेर कारीफ इतना मत करिए क्योंकि अभी तो हम लोगों ने नीव रखा है और अभी शुरुआत है अभी इसको जरा खिले दीजे इसका बहुत खुबसूरत एक रिक्षबने दीजे और ये सारी चीजें जो हैं दुन पता लिता हूं इसम मे अभी जो बीच में मेरे बेटे जी हर्ष जो हैं उनुने बहुत मेरी हल की, मदद की और बहुत सारे लोगों से बात की है उनुने कि जहां जैसे नील्क का भी कुछ यहां भी कि ऐखार ब्ले, इसकी फ्रांच हम श्कुद तो इससतरह से हम चाहते की पूरे बंबाई में कोई जगे ऐसी ना हो जहार रूट्स एकाड़मी का प्रांच तैंक यू सो मच आशा करता हूँ कि पूरे देश में ऐसी कोई जगे ना है तैंक यू सो मच बहुत बहुत शुक्रिया मैं आपको बादा मुच जाए नहीं करूंगा और प्रेणा हमारे गुरू है इनका अशिरवाद है और हमें हमारे रित्य से बहुत मुहपत है और एक चीज और उनकी बता जेता हूँ मैं रुब जाओं महाराज जी मेरे बड़े माईसा किशन मोहन एक ही बार निल्मा को बोड़के फोन करके देखो रामुन आरा है जाए उसको टाइट रखना है क्योंकि बहुत जादा शैतान हो बहुत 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 कर लेता हूँ अब जब से मैं आया हूँ तब से ही मुझे टाइट रखे वह रहा हूँ जिन्दिगी मेरा जीना है ना खुश रहना सिखे जाहे वो मजार करिये चाहे जोग करिये जैसे भी हो समय कभी सीरियस निल्मा तो यह अम देरे और निल्मा में एक चीज़ है कि हमें जो असी मजार करनी पड़ती इससे करता है मुझे नहीं पता बंबबाई का वाता वरण क्या है अगर मैं कहीं गलत जाना तो यह तीरे सा मुझे यहां यह नहीं चलता यह नहीं नहीं करूंगा वाम एक आखरी प्रशने आप जाते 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 अपने फैंस को क्या संदेश देना चाहती है झोलता है कि आईये काताक सीखिये और हार चीज नाच से ही सिखेंगे अभेन है के लिए मृत्य सीकला मेरे ख्याल में बहुत जरूरी है और कि कथक इसलिए कि उसमें एक नैस बल चर नग unnatural फ्लो है उसमें बहुत लोżyć के साते हो pa gail है मुझे भाह बहुत ही चलता के सब के मैं मुरभ बनाते जाई हैं, कभ शुरुआत करने जाने हैं इतनी बड़े सिर्ट्स पूछ रहे हैं पर चुरू हो गया, अभी वो भेजा था नारियल ने, मारकें नारियल है ने, वोडने के लिया वक्स नहीं हो, नारियल में जा था खोड़ ए शुरुवात हो गया. अरे क्या जरूरत है, अपर गूरुगा अशिर्वाद है, सब शुरू हो गया. आपको बहुत दन्यवाद, मैं आपके माने बातने लुग दन्यवाद, आप इसका चर्चा करने हैं और आपने पूरा दिन आज हम लोगों के लिए इंतजार किया, इसका बहुत दन्यवाद. महराज जी मेरा आपसे अगला प्रश्णी है कि आपका आज तक का पूरे जीवन का सबसे यादगार परफॉर्मेंस कहां पे रहा? मयरा सबसे पहला प्रोगाम में यह था कि अप्रोगाम यह उसके बाद जो मेरा प्रोग्र्मापा, बर्वजाणी। जिसमें हम 2-3 घंटे हम नाचेंगे और उसमें महाराजी तबला बजयाय थे मेरे साथ, वो मेरे यादगार प्रोगाम है. महाराज जी आप अपने थोड़ा खाननान के बारे में बताई है कि पुर्कों से लेके जो मुही मास तक यहां तक चली आ रही है। देखिए जो हम हैं जैसे हम लोग के जो परबाबा के बाबा के बाबा थे उनका अंखा अडगु जी, खडगु जी, तुलाराम जी यह था पहला नाम पिर आए गालका महराज, ठाकुर परशाद, बिन्नादीन महराज यह आए, फिर इश्वरी परशाद जी वतब यह सब ऐस वन्ष चड़ाया है पुरा तो मैं सात्वी वीडियो उसमें, तो हमारे पूर्वजों ने पूर्वज, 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 करते-करते, उन लोगों ने यही कांख किया, जो कथक तो एक सुन्दग होती है, महराज, महराज जी जो थे, वो भी हम और महराज जी यह महराज टाइटल जो लगा हुआ है, यह आपको कहां समेला यह नवा वाजद अली शा के पिदाजी थे, हावजद अली खान साहब, जिन्हों ने महराज का टाइटल हमारे जो परबाबाते उनको दिया, कि आप इस काम के महराज हूँ, तो वहां सी यह महराज के संपति, आजकल क्या है, सभी लोग महराज लगाने लगे हैं, चाहिए वो लड़की वो भी महराज लगा लगा ले हैं, और जिनको डांस नहीं आता वो भी महराज लगा लगा ले हैं, एक तो पंडित और एक महराज, यह सब कोई लगा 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 है, जबकि महराज बनने के लिए वो कबलियत होनी चाहिए, आपे वो गुण होने चाहिए, तब आप महाराज कहना ले लाएगे, ऐसा थोड़ी है कि हर कोई महाराज बन गे है, हम ऐसे मिश्रा हैं, पर हम लोगों को पूरवज में जो महाराज का टाइल दिया, वो हम लोग लगाते हैं, सितारा देवी ने, मह महाराज जी ने स्टेज पर खड़ोकर ये टाइटल मुझे थे, कि आज से ये, राम महाराज जी अगर आप करता करता ना होते, तो आज किसमें, मैं अप क्या होते, क्या बनना चाहते थे, आप एक चाहिए, क्या थी होते थे, मैं सचिन तनुल का बहुत-बड़ा फैल दांस में करकिट खेल लेता हूं कभी कोई त्याय ऐसी बताता हूं कि देखे HERE Yohu Bahramade अपनी extrah Prastuत नहीं जी कभी माराज जी के प्रति है अपने पिता जी के प्रति है WITH जायद पकड लेते है Haupt Chadadeni znा लेका है तो महाराजी ने तो पकड़ पकड़ के मुझे सिखाया, सब किया, तो आज कभी तो हम यहां बैटे हैं। आपके दो बेटे भी हैं, मैंने सुना हैं। तो उनको कभी आपने जिसे आपके पिता जी आपके बड़े भाई ने आपको कान पकड़ के इदर लेया है। तो आपे आपने दोनों बड़तों को कभी जहां रहां है। अचिड अब हमारे तकुमित हैं। इसके बाद विश्य क्या होगा, वो हमने हैं किया सब्सक्राइब कोई भाई बीचिश क्या है। इसलिए मैंने अपने बेटों को यही बोला था कि पेटा यह लोग ऐसा नहीं कि वो लोग नहीं करते हैं, उनको भी नौलिज है, वो कौन क्या अच्छा कर रहा है, कौन बुरा कर रहा है वो पकड़ लेते हैं और समझ लेते हैं, पर हमने कहा कि side to side कुछ और अपना सोच हो ज और सही नगा इंडस्ट्री से जुड़े हो गया है, और हमारे जो बड़े बेटे हैं हश, वो एनिमेशन और वो उसमें हैं, क्या हूं गोलते हैं, वी एफेक्स में, और बड़ा अच्छा काम कान है, वो स्ट्रगल कर रहा है बहुत, और वो ग्यारा-बारा साल से बंबे मे हैं, वो यहां आके जो मेहनत कर रहा है, जो स्ट्रगल कर रहा है, भगवान उसको तो अच्छा मतर रखे और अपनी काम्यारी हांसिल करें, हम यही चाहते हैं, तो महराज जी अब यह जो आपके खानान की लगीसी थी, वो आपको क्या लगता है, आकरी पीड़ी हापी बच हाँ, बिल्कुल वो तो नादिप होते भी हैं, दूसर चीज क्या हम ऐसे शिष्च बनाना चाहते हैं, कि शिष्च लोग जब नाचे स्टेश पे, तो कल को वो मेरा नाम लेके हम इनके शाजियत हैं, तो भी देखे, लड़किया हैं, इतनी सारी, यह सब मेरे दो बेटे हैं मैं बेटी नहीं थी, तो इन पर मैं अपना हग जताता हूं, रियास करो, महिनत करो, कुछ बनो, आगे बड़ो, ताकि तुम लोग मेरा नाम लशुन भाए। दिली जाने के इच्छा नहीं हो रही है मेरी, पर मुझे बड़ा दूख है कि मैं परसो हूं, मुझे जाना पड़ेगा, फिर मैं वापस हा रहा हूं, चल्वरी है। कही बार कथक का जो बेस है वो छोड़ देखें, वो वेस्टन में आ जाते हैं। अभी बहुत से ऐसे डांसिंग जिसमें रश्यन बैले स्टाइल आ गया है। कि रश्यन ऐसे उचलना यू करना ऐसे करना उन्होंने कुछ मिलावट कर दिया क्योंकि आप मुझरूब लोग रहे नहीं कोई टुकने वाला रहा नहीं है। जो कथक हैं जोम लोग थाट केते हैं आमत केते हैं आपकश केते हैं परम कहते तहायेया है यह सब करिय senai आप कथा इयूंय है। इसमें आप वेस्टन कैसेट लूह हैं इस जिसके मैं घिलाब हूं और हमारी जो जो से फ्लम इंडीस्ट्रि है और यह लोग भी कफा दिखाते हैं अपर यह लोग पूदी पार इसकी वज़े से और हम लोग बदराने जबकि यह ऐसा नहीं है तो महराज जी का कोई ऐसा स्वक्ण रहा है जिसको लेकि आप इस समय कारशाली कर रहे हूं कोई इंसे दूरा रह गया हूँ ने उनका पस यही था उनके खुवाइश यही था हम तीन भाई हैं महाराग जी सबसे बड़े बीज में कृष्टन महुन जी मैं सबसे छोटा तो वो मुझे चाहते थे कि मैं एक बहार निकल के या तो लखनौ या बंबई वहां टिक के और इ बंबई इसलिए भी आ रहा हूँ कि मेरे बेटे यहां है सारे बच्चे मेरे यहां पर हैं तो मुझे और जला हिम्मत बननी तो इसलिए बंबई मैंने चुना कि मैं बंबई आ रहा हूँ तो महराज जी आज की युवा पीड़ी को आप क्या संदेश देना चाहेंगे बस यही एक बेटा की युवा पीड़ी के लिए एक ही बात हम कहेंगे अगर आप लुग सीख रहे हैं कथर तो मन लगा कर सिखें और रियास करें सबसे बड़ी बात क्या होती कि गुरू का काम हैं करना है बच्चों का काम कि बच्चे करें उससे ट моह करेंगे तो क्या करेंगे अब चार दिन सिखेंगे और दो महिने क्या कर देंगे तो दो साल पीछे चल जाते हैं एकी साल पीछे इतनी होती है सबको जो ठक जाते हैं तो एक संडे ऐसा मिलता है कि जुसमें बच्चा संडे को कर सके पर उसमें सबसे ज्यादा अगर सायोग देना है तो पेरेंट्स के सबसे बड़ी जिम्मेदारी है बच्चा कहा दे पापा आज नहीं करेंगे आहां बेटा ठक यह रहने मत करें यह गलत है उसको प्रणें आदा मिल्टा करो चार्जास्मेट करो बेटा यह करो उसके बार कि तो अब आगे कर्था का क्या बविश्य देखते हैं माराजी और इस कला को संडेंशित कैसे किया जा सकता है अब जैसे अभी मैं मेरे बच्चे नाच रहे हैं अब यह की अब जिस काला का पे वो विड में कही मार निखा सकता है तो हमें इन बच्चों से यहां से बड़े उमीदे हैं और बड़े मन लगाकर सीकते हैं इसलिए मेरा मेरा बंभाई ज्यादा इंट्रस हो गया और जो मेरे बेटे हैं यहाँ पर बुलाना चाहूंगा जरहा है और शीदर आओ स्वागत करना चाहेंगे यह रश्मिष्राजी का पर रशीर लाई से तक्षीर लाई से था यह मेरे बड़े बेटे हैं और बड़ अच्छा काम करना है और मैं इनसे भी कावियार मैं मजाक मजा कर तुस्ता कोई टुकड़ा सुना तो यहाद है तो वी एक्स पर उतराते हैं बॉलिवूड का वन्टू वन्टू तो अला हूं कि हमारा तादा दो सुना तो पर अच्छा काम कर रहे हैं बड़ा स्ट्रगल कर रहे हैं बंबाई में और 11-12 साल से यही है यही है मेरा तो यह मानना है कि स्ट्रगल is always a part of life और यह सब के जिंदगी में है चाहे बड़े से बड़े लेवल पे हो चाहे कोई भी लेवल पे हो पर अच्छा की यूथ जो है वो बेस्टन कुल्चर अपना रहे है विच वेरी गुड़ हमें उनके चाहियां लेनी चाहे है पर हमें अपनी रूट आट को नहीं पूलना चाहे है यह मेरा लक्ष है कि तो मेक अ बायोपिक अन बायोपिक वान पंदिल गर्जुमा अपना उसी प्रेशन में आराता है कि आप मुवी ने देश है कि तो आपने सोचा कि कथा को लेकि कुछ कोई मुवी की जए यह एक ऐसा आर्ट है जो अभी लुप्त होता जागा और उसके बात कौन समालेगा उसकी लेकिसी हमें नहीं पता है तो अभी हम जतना बचा सकते हैं प्रिशो कर सकते हैं तो एसे फिल्मेकर ही मिरे जिम्मेदारी कि मैं इसको जतना प्रमोट कर सकता हूं और एक ऐसे लेजंडरी शक्सियत के बारे में मैं वह फिल्म बनाउ जिससे की लोग जागरत हूं इत्स नोट जिस्त बाइपेकों पंडित बिर्जों महाराज जी बट इस अवल सु अविजन कि वह क्या चाहते थे उनका क्या नजरिया था कि उनके साथ भी और साथ में उनके बाद भी उन्होंने क्या सोचा था कि तुनिया आगे लेकिए तो इस अवल बूथ अपका अमूल वक्त जादा जाया ना करते हुए आपसे एक आखरी प्रश्ण रखोंगा, कि कत्थक जगत के आपके जितने भी फैंस हैं, आप उनके लिए क्या संदेश देना चाहेंगे, बस जो हमारे फैंस हैं, कत्थक के और बस आप लोग दुआ करिये भगवान से, कि मेरी जुतमन्ना वो पूरी हो और मैं बंबई में सेटल हो के बस हंगामा कर दूँ, सब बच्चों को सिखा के यहां बंबई में फेमस कर दूँ कि यह कत्थक है, मैं जो यहां पर सिखा रहे, मैं सब को नमशकार करता हूँ, मैं किसी की बुराई नहीं करता हूँ, सब लोग अपना-पना का करते हैं पर बेसिक कथक की जो तालीम है कि उसकी सही दिशा है उसका सही निकास है वो मैं बताने के लिए चुप रखता हूं कि मैं यहां कि वो बताओं कि कुछ ऐसे भी स्टुडेंट है कि जिनकी तालीम पूरी नहीं हुई है पर वो गुरू बन गए उससे क्या बच्चा पर गड़ता है तो मैं वो नहीं हूं मैं तो गड़ हूं मेरे गुरू ने ऐसा बीच दिया कि बेटा यह जमीन में वो पानी डालो इसका जो पेड़ निकलेगा और आम निकलेगा वो खाओ किसी दूसरे के घर से आम तोड़के मत्षा नहीं तो माली डंडे मारे तो वो ची माराब जी आपका बहुत-बहुत धन्यवाद हमारे साथ आप जुड़े हमें माद्दम बनाया अपने संगर्च कहानी बताने का हुआ देश की जितने भी अपने नौजवान है उनको अपना संदेश पहुंचाने के लिए शुप्रिया और आप लोग का जबसे जना में और बच्चा होंगा ये आपकी आज आपने पहला इंटर्वु लिया है पर जब मैं आ जाओंगा तो मैं चाहता हूँ कि आप बार बार आओ मेरे बास बार बार आओ और मैं नई चीज़े बताता रहूँ कवरेज करें आप लोग के थुरू मैं फेमस होंगा ये सतिक है मेड्या से ना दुष्मनी करना है ना ना ओ करना है विया मीड्या सबसे इच्छी 9S मैं उसके साथ ना दोस्ती इच्छी ने दुष्मनी आपको साथ मेरी आप से एक चोटी सी शिकायत है आपने बूला ना कि फेमस नए कालागारों को किया जाता है ब्रेंड जो होत सही है पर यह है कि मैं ऐसी नई जगे पर आ रहा हूँ जो अभी थोड़ा आज कुछ जानते कुछ नहीं जानते विष्व गूमने के बाद आप मुंबाई को नई जगे बता रहे हैं मैं नेरे लिए, मेरे लिए कि मैं तो दिल्ली मेर हूँ ना वही तो अब अब विष्वी गूमे आप पर आप पाफ नाल मैं अमर्रिका में था शुरिण नाम में था तो अब अब मंभाई में छोडू हारी मेरा मन लग गया या अच्छा लगा मुझे और आप लोगो तो ठोड़ूंगा ही भी हाँ बहुत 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 बहने बाद महाराच्छा था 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 था